Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. इस कोरोना महामारी में लोगों की मदद करने वाले जैसे मेडिकल, पैरामेडिकल, पुलिस, शासन प्रशासन से जुड़े अधिकारी व कर्मचारी, ये सभी कोरोना योद्धा के हकदार हैं। मगर फर्जी कोरोना योद्धाओं की भीड़ ने शोसल मिडिया में अच्छी खासी चर्चा बना रखी है। इन फर्जी कोरोना योद्धाओं की भीड़ में असली कोरोना योद्धा पीछे छूट गए हैं। कुकुरमुत्तों की तरह जगह-जगह उगाई गई सामाजिक संस्थाओं और उनसे जुड़े लोग जो कोरोना काल के समय अपने घरों में दुबक कर बैठे थे या फिर कोरोना संक्रमण के भय से गांव पलायन कर चुके हैं, वो लोग इस समय कोरोना योद्धा का प्रमाण लिए शोसल मिडिया में घूम रहे हैं। आपको बता दें कि सामाजिक और धार्मिक संस्थाओं द्वारा घोषित कोरोना योद्धाओं की भीड़ में ज़्यादातर ऐसे लोग शामिल हैं जिनका प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से राहत या बचाव कामों में किसी भी तरह का योगदान नहीं है। आपको बता दें कि अप्रैल और मई के महीने में गांव के लिए हजारों की संख्या में मजदूर निकल पड़े थे, जिसमें बच्चे, महिलाएं, बूढ़े, जवान मुंबई और ठाणे के अलग-अलग क्षेत्रों से ये मजदूर अपने गांव की तरफ रुख कर चुके थे। इन प्रवासी मजदूरों की भीड़ के सामने शासन प्रशासन भी बेबस नजर आई। वहीं ठाणे मुंबई की गिनी चुनी संस्थाओं से जुड़े लोग प्रवासी मजदूरों के लिए आगे आए और इनकी मदद की, जिन्हें सभी लोग जानते भी हैं। उन लोगों ने अपने आप को कभी भी कोरोना योद्धा के रूप में प्रचार प्रसार नहीं किया। दरअसल कोरोना योद्धा वो हैं जो कोरोना को मात देकर घर वापस लौट आए हैं, जिनका आस पड़ोस के लोगों ने फूलों से स्वागत किया हो। साथ ही कोरोना काल के असली योद्धा डॉक्टर, नर्स, वार्ड बॉय, सफाई कर्मी, पुलिस तथा शासन प्रशासन के अधिकारी व कर्मचारी हैं, जो इस कोरोना से लड़ाई में सैकड़ों योद्धाओं ने अपने जीवन को कुर्बान कर दिया है। इस कोरोना काल में समाज के असली हीरो और योद्धा यही हैं। संस्थाओं को चाहिए कि इन्हें सम्मान दें, मगर कुछ लोग किसी संस्था से प्रमाण पत्र लेकर अपने आप को शोसल मिडिया में कोरोना योद्धा बता रहे हैं। ये कितना सही है? संस्थाओं सहित जो भी कथित योद्धाओं को योद्धा प्रमाण पत्र दे रहे हैं, उन्हें भी पहले आत्मचिंतन करने की बेहद ज़रूरत है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.